रेज फ्रेंचाइजी का सबसे जादा धमाकिदार सौंग अल्ला दुहाई है जो कि रेज 3 में भी रीक्रियेट किया गया है यह दोस्तों अल्ला दुहाई है सौंग आज रिलीज होने वाला है दिलताम के बैठ जाएए क्योंकि सल्मान खान एक धमाका करने वाले है रेज 3 की टीम ने एक ग्रेंड लॉंच इवेंट रखा है अल्ला दुहाई है सौंग के लिए यह सौंग वहाँ 3D में लॉंच किया जाएगा यह सबसे बड़ा ग्रेंड लॉंच होने वाला है क्योंकि पहली बात कोई गाना 3D में लॉंच किया जाने वाला है और ये गाना गाया है अमित मिश्रा ने ये काफी दमदार गाना है जिसका वेट सबको बेसबरी से था सारे फैंस इस गाने के लिए काफी बेसबर थे इस गाने के आते ही कल गाना.com पर धूम मच गई कल इसका audio version release हुआ था और इसको काफी जादा पसंद भी किया जा रहा है इससे पहले इसका teaser release हुआ था इसने काफी जादा धमागा किया था कुछी देर में ये trending पे चला गया था और ये पहला ऐसा गाना बना था जिसने कुछी समय में एक million views असिल कर लिये थे अब ऐसे में सल्मान खान पूरी टीम के साथ यानि कि जैक्निन फर्णांडेस, डेदी शाह, अनील कपूर, साकिप सलीम, बॉबी देओल और फ्रेडी दारुवाला के साथ इस फिल्म के गाने को यानि कि अल्ला दुहाई है को आज रिलीस करने वाले हैं। ये गाना आज जूहू के PVR में लाँच किया जाएगा। आपको बता दे कि ये गाना रिलीस होगा साड़े पांच बजे। इस गाने का लाँच इवेंट रखा गया है। और उसके बाद आप इससे Facebook Live पर Tips Official के Facebook पेज पर आप देख सकते हैं। और उसके कुछी देर बाद ये फिल्म Race 3 के कई गाने रिलीस के हैं जिनमें ही ये सॉंग और सेलफिश सॉंग शामिल है। इस गाने के बाद सल्मान भाईजान साथ जून को भी एक दमागा करने वाले हैं। और उसका नाम है पार्टी चले ओन एंड आउन। भाईजान की ये जो ट्रिक है कि हर जुम्मे पे अपने फैंस को ये तौफा दे रहे हैं ये काफी ज्यादा धमागेदार है। इससे इनका बस काफी ज्यादा बना हुआ है। और जस्त 15 दिन बाद यानि की 15 जून को ये फिल्म रिलीज होने वाली है। तो दोस्तों दुल्थाम के बाइच जाए ये रिलीज 3 बस आने ये ही वाली है। इसके ट्रेलर ने भी काफी जादा धमागा किया था। आपको बतादे इसका ट्रेलर भी काफी धंदार था। और अब इस गाने को दो वर्जिन में शूट किया गया है। एक है आतिवस्लम का को दूसरा है । दोस्तों आपको किस गाने का इцен सब से झाल झाल